हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, Maharashtra Goverrnment ने और Anil deshmukh ने Supreme court का दरवाज़ा खटखटाया है और Bombay High court के ऑर्डर को चुनौती दी है, चैलेंज किया है। Bombay High court ने सीबीआई को Anil deshmukh के खिलाफ इंक्वायरी करने की ऑर्डर दी है। पंद्रह दिन में प्रिलिमिनरी इंक्वायरी, प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन करने की ऑर्डर दी है और इसी को Anil deshmukh ने और Maharashtra Goverrnment ने Supreme court में चैलेंज किया है। तो पिटिशन ऑलरेडी फाइल हो चुका है और मोस्ट प्रोबेबली फ्राइडे के दिन, शुक्रवार के दिन इसकी सुनवाई हो सकती है। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ये जो Maharashtra Goverrnment ने और Anil deshmukh ने चैलेंज किया है Bombay High court के ऑर्डर को Supreme court में, इसको लड़ेंगे अभिषेक मनु सिंघवी, यानी कि एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी इसको लड़ेंगे Supreme court में इस मामले को। दोस्तों, आपको बता दूं, जो जो पॉइंट्स लिया गया है, किस किस पॉइंट पे Bombay High court के ऑर्डर को चैलेंज किया गया है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। पहला पॉइंट जो लिया गया है कि no opportunity of being heard, यानी कि Anil deshmukh को, को सुने बिना, उनकी साइड, उनके साइड का जो आर्गुमेंट्स है उसको सुने बिना ही ये डिसीजन Bombay High court ने लिया है और जल्दबाजी में लिया है। तो ये पहला पॉइंट लिया गया है Supreme court में इस ऑर्डर को चैलेंज करने के लिए। दूसरा कहा गया है कि जो Maharashtra Goverrnment है उन्होंने कोई जनरल कंसेंट नहीं दिया है सीबीआई के इंक्वायरी के लिए, यानी कि Maharashtra Goverrnment ने कोई भी कंसेंट, कोई भी परमिशन नहीं दिया है सीबीआई इंक्वायरी के लिए, तो ये भी पॉइंट लिया गया है। थर्ड पॉइंट लिया गया है कि सीबीआई अगर इंक्वायरी करेगी तो ये जो फेडरल स्ट्रक्चर है ये कहीं ना कहीं इसको क्षति पहुंचेगी, इसको हानि पहुंचे, पहुंचेगी, ये थर्ड पॉइंट लिया गया है। और फोर्थ पॉइंट लिया गया है कि ऑलरेडी Maharashtra Goverrnment ने इंक्वायरी ऑलरेडी एक शुरू कर दी है और रिटायर्ड जस्टिस के you Chandiwal इसकी इंक्वायरी कर रहे हैं, तो ऑलरेडी इंक्वायरी शुरू हो गई, गई है, तो अब सीबीआई इंक्वायरी की क्या ज़रूरत, ये भी पॉइंट ली जाएगी। और एक पॉइंट ली गई है कि अभी जो सीबीआई के डायरेक्टर हैं वो इंटरिम डायरेक्टर हैं, परमानेंट डायरेक्टर नहीं है, तो ये भी पॉइंट लिया गया है। तो ये कैसे संभव है कि सीबीआई इंक्वायरी कर सकती है। दोस्तों, ये जो पांच पॉइंट लिए गए हैं, मुझे नहीं लगता कि पांचों पॉइंट बहुत ही सॉलिड पॉइंट हैं, क्योंकि देखिए no opportunity of being heard, ये जो कहा गया है कि Anil deshmukh का जो आर्गुमेंट है उसको सुने बिना ही Bombay High court ने डिसीजन दिया, उस पक्ष का कोई, अ, आर्गुमेंट नहीं सुना गया। तो दोस्तों ये देखिए, किसी को Bombay High court ने कन्विक्ट नहीं किया है, किसी को सजा नहीं सु-, अ, सुनाई है, ये तो जस्ट एक ऑर्डर दिया है इन्वेस्टिगेशन के लिए, तो इन्वेस्टिगेशन तो किया ही जा सकता है, इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा जो इन्होंने लिया है कि, अ, स्टेट ने, अ, कंसेंट नहीं दिया सीबीआई इंक्वायरी के लिए, तो ये तो कोई भी मामला अगर गवर्नमेंट में के खिलाफ होगा, तो स्टेट तो कंसेंट नहीं देगी सीबीआई की, तो यानी कि अगर कुछ क्राइम होता है तो तो क्राइम दब जाएगा। तो ये भी कोई सॉलिड आर्गूमेंट नहीं होता है, क्योंकि इससे क्राइम दब जाएगा और क्राइम जो कि जिसने किया है वो बाहर नहीं आएगा। तो ये भी पॉइंट में ज़्यादा कोई दम नहीं है। तीसरा जो कहा गया है कि सीबीआई इंक्वायरी करेगी तो फेडरल स्ट्रक्चर, स्टेट और सेंटर का जो रिलेशन होता है, फेडरल स्ट्रक्चर होता है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, वो खराब होगा, क्षति पहुंचेगी। तो दोस्तों क्षति नहीं पहुंचेगी क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में चेक्स एंड बैलेंसेस की बहुत जगह हैं। कॉन्स्टिट्यूशन इतना इतना अच्छा बनाया गया है, इतना अच्छा है कि वो चेक्स एंड बैलेंस किया गया है ताकि सेंट्रल और स्टेट में कहीं भी कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये भी पॉइंट खास नहीं है दोस्तों। सीबीआई डायरेक्टर एक पॉइंट लिया गया है, सीबीआई डायरेक्टर इंटरिम है, परमानेंट नहीं है। इससे क्या फ़र्क पड़ता है? सीबीआई के डायरेक्टर इंटरिम हो चाहे परमानेंट हो, काम तो करेंगे ही। इंटरिम अगर हैं, टेम्प्रोरी है, उनको भी वही काम करना पड़ेगा जो कि एक परमानेंट डायरेक्टर करते हैं। तो ये भी कोई सॉलिड पॉइंट मुझे नहीं लगता है। तो कोई भी पॉइंट मुझे इसमें सॉलिड पॉइंट नहीं लगता है। और देखें दोस्तों क्या होता है Supreme court में। Supreme court में फ्राइडे को सुनवाई हो सकती है, तो इस पे बहुत कुछ डिपेंड करेगा Supreme court क्या डिसीजन इसमें लेती है। इससे एक बहुत बड़ा, एक आप कह सकते हैं, एक डेवलपमेंट होगा महाराष्ट्र में। तो दोस्तों वेट करते हैं फ्राइडे का, देखते हैं क्या होता है। ये पॉइंट्स लिए जाएंगे, Supreme court इस पॉइंट्स को कितना इंपॉर्टेंस देती है, या फिर सीबीआई की ऑर्डर को कैंसिल करती है या फिर कैंसिल नहीं करती है, या फिर Bombay High court के फैसले को इंटैक्ट रखती है, ये सब देखने की बात है। बने रहिएगा दोस्तों मेरे इस चैनल से, जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन आएंगी मैं आपको देता रहूँगा। Bye bye.